सुख करता दुःख हरता वार्ता विघ्नाची, पूर्वे पूर्वे प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर उटी सिंदुराची, कंठी झळके माळ मुक्ता।
घर के मुख्य दरवाजे पर लगाएँ तांबे का स्वास्तिक, खुल जाएगी किस्मत। जय माता दी। आप सभी का आपके अपने चैनल Astrofriend Anshu में स्वागत है। मैं डॉक्टर अंशु गुप्ता आज के इस वीडियो में आपको बताने जा रही हूँ, आपके घर परिवार में किसी भी प्रकार की समस्या है, नौकरी नहीं मिल रही है, व्यापार में हानि हो रही है, बच्चों का मन पढ़ाई में नहीं लग रहा है, विवाह होने में बाधाएँ आ रही हैं, जो वैवाहिक है उनका वैवाहिक जीवन में अंडरस्टैंडिंग अच्छी नहीं है, बच्चे कहना नहीं मान रहे हैं, ऐसा लगता है कि घर में किसी प्रकार की कोई नकारात्मक ऊर्जा है, बहुत नेगेटिव एनर्जी है, जीवन में हर तरफ से परेशानी ही परेशानी आ रही है। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने मुख्य दरवाजे पर लगाना है तांबे का स्वास्तिक, और ये उपाय करने से आपके जीवन की समस्त समस्याएँ दूर हो सकती हैं। उपाय कैसे करेंगे और उपाय करने से हमें क्या-क्या लाभ हो सकता है, इसके बारे में विस्तार से जानेंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होने वाला है। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन करके ऑल पे क्लिक करें। जब जीवन में हर प्रकार से समस्या आ रही है और आपको ऐसा लगता है कि मुझे कहीं से कोई रास्ता नहीं दिखाई दे रहा है, बहुत मेहनत के करने के बाद भी सफलता नहीं मिल रही है, हर काम डिले हो रहा है, हर कार्य में अड़चन आ रही है, सबके लिए मैं बहुत अच्छा करता हूँ या सबके लिए मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ, पर बदले में मुझे बुराई ही क्यों मिलती है, करते करते भी हर चीज़ में नुकसान क्यों हो रहा है। ऐसी स्थिति में आपको छोटे-छोटे कुछ उपाय बताऊंगी जिसको करने से आपके जीवन की हर प्रकार की परेशानी, हर समस्या दूर होगी। तो ऐसे में आपने क्या करना है, आपने संडे के दिन तांबे के स्वास्तिक लेकर आने हैं, उन्हें अपने घर के मंदिर में गंगा जल से धो के रखेंगे, देसी घी का दिया जलाएंगे, धूप बत्ती अगरबत्ती जलाएंगे और आपके मंदिर में जितने भी भगवान देवी देवता है और सूर्य देव से आप कामना करेंगे, जो भी समस्या आपके जीवन में आ रही है कि वो समस्या आपके जीवन से दूर हो जाए, आपके जीवन में खुशहाली आए, आपके जीवन में हर प्रकार की परेशानियां, दुख तकलीफें आपके परिवार से, आपके परिवार के सदस्यों से दूर चली जाए। उसके बाद आपने इस स्वास्तिक को अपने मुख्य दरवाजे के ऊपर सेंटर में लगाना है। लगाते समय भी आपने मन में यही कामना करनी है कि मैं ये स्वास्तिक अपने घर में लगा रही हूँ या लगा रहा हूँ, आज के बाद मेरे जीवन में इस दहलीज से, इस मुख्य द्वार से हमेशा खुशियाँ आएंगी, पॉजिटिव एनर्जी आएगी, किसी भी प्रकार की कोई नकारात्मक ऊर्जा, नेगेटिव एनर्जी वो मेरे घर में वास नहीं करेगी, मेरे घर से बाहर चली जाएगी।
अगर आपके घर में किसी को नौकरी नहीं मिल रही है या व्यापार है तो व्यापार में हानि हो रही है, व्यापार में आपको मुनाफा नहीं मिल पा रहा है, तो ऐसी स्थिति में आपने एक तांबे का स्वास्तिक अपने व्यापार स्थान के मुख्य दरवाजे पर सेंटर में ऊपर लगाना है और रोज़ जब भी आप अपने व्यापार स्थान का शटर उठाते हैं तो उसके बाद आपने गंगा जल छिड़कना है स्वास्तिक पर और हाथ जोड़ के आपने कामना करनी है कि मेरा आज का दिन, आज का जीवन खुशहाल जाए, कोई भी परेशानी, कोई भी तकलीफ़ मेरे और मेरे परिवार के जीवन में ना आए। ऐसा आपने रोज़ करना है और फिर आप देखेंगे कि आपके जीवन में जो मुनाफा नहीं था, जो तरक्की नहीं थी, नौकरी नहीं मिल रही थी, वो आप आपकी सारी कमियां दूर हो रही हैं, आपको कार्य में तरक्की मिल रही है। स्वास्तिक को आपने मेन गेट के ऊपर लगाते हैं तो आपके घर में हमेशा सकारात्मक ऊर्जा यानी कि पॉजिटिव एनर्जी का वास रहता है। आप अकेले ही नहीं, आपका पूरा परिवार तरक्की करता है, आपके घर में खुशहाली का वास रहता है। क्या आप जानते हैं स्वास्तिक का क्या मतलब होता है? स्वास्तिक यानी कि सुवास्तिक यानी कि आपके जीवन में शुभ मांगलिक अवसरों का आना, नए नए इनकम के सोर्स बनना, आपके घर में शुभ मांगलिक कार्यों का होना, जैसे शादी, शिक्षा, संतान, इन सभी के योग बनते हैं। आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी परेशानी है, आप जल्दी जल्दी बीमार हो जाते हैं, आपके कार्य नहीं बनते हैं, कर्जे की स्थिति आ जाती है, यहाँ तक कि जो बच्चे सरकारी नौकरी की प्रयास कर रहे हैं पर उनको सरकारी नौकरी नहीं मिल पाती है, तो ऐसे स्थिति में आप अपने मुख्य दरवाजे पे स्वास्तिक लगाइए और अपनी स्टडी टेबल पर और अपने घर के ईस्ट में तांबे के स्वास्तिक ज़रूर लगाइए। ऐसा करने से आपके जीवन में हर प्रकार से तरक्की आती है और सरकारी नौकरी आपको ज़रूर मिलती है। अगर आप कोई सरकारी नौकरी से संबंधित एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उसमें भी आपको सफलता मिलेगी। मुख्य दरवाजे के दोनों तरफ स्वास्तिक लगाने से हमेशा घर में सौभाग्य आता है। हमारे जीवन में, हमारे घर में जब भी कोई चीज़ एंटर होती है तो वो मुख्य दरवाजे से एंटर होती है और यदि आप मुख्य दरवाजे के दोनों साइड तांबे के स्वास्तिक संडे के दिन लगा देते हैं तो ऐसे में आपके घर परिवार में सौभाग्य आता है और साथ ही साथ पूरे परिवार में किसी पर भी सूर्य की दशा हो, सूर्य खराब हो, तो सूर्य के दोष आपको नहीं लगेंगे। अगर आपको लगता है कि घर में नज़र लग गई है, खुशहाली ख़त्म हो गई है, हमेशा लड़ाई झगड़े बने रहते हैं, कोई ना कोई व्यक्ति बीमार रहता है, कार्यों में बाधा आती है, ऐसा लगता है जैसे किसी ने कोई ऊपरी कर दिया है या कोई काला जादू कर दिया है, घर में मन नहीं लगता है, तो ऐसी स्थिति में आपको अपने मुख्य दरवाजे पर दोनों साइड लाल चंदन से स्वास्तिक बनाना है और परिवार के हर सदस्य के गले में रविवार के दिन सुबह तीन से पाँच के बीच में तांबे के स्वास्तिक का लॉकेट ज़रूर पहनाना है। ऐसा करने से किसी भी प्रकार की कोई नकारात्मक ऊर्जा होगी या कोई काला जादू किया होगा तो वो आपके घर, परिवार व परिवार के सभी सदस्यों से दूर हो जाएगा। कई बार ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है कि आपको जल्दी जल्दी चोट लगने लगती है या बहुत जल्दी जल्दी एक्सीडेंट होने लगते हैं, समझ में नहीं आता है कि ऐसा क्यों हो रहा है। तो ऐसे में आप वाहन चलाना तो नहीं छोड़ेंगे। तो ऐसी स्थिति में आपको अपने वाहन के स्टेयरिंग पर तांबे का स्वास्तिक लगाना है और एक तांबे के स्वास्तिक का लॉकेट आपने गले में धारण करना है। अगर आपको लगता है कि मुझे तांबा धारण नहीं करना है तो आप गोल्ड में भी पहन सकते हैं। इसको आपने रविवार के दिन पहनना है और रविवार के दिन ही आप अपने वाहन पे लगाएंगे। और ये दोनों काम करने से जो चोट आपको जल्दी जल्दी लग रही थी या एक्सीडेंट आपके जल्दी जल्दी हो रहे थे, आप खुद देखेंगे कि अब आपके साथ ऐसी कोई समस्या नहीं आ रही है। जब भी आप कोई नया कार्य शुरू करते हैं, कोई भी नया कार्य हो, आप जॉब पे पहली बार जा रहे हैं, आप कोई नया व्यापार स्टार्ट कर रहे हैं या आपका कोई एग्ज़ाम है, आप सरकारी नौकरी से संबंधित कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं, आपका UPSC, CA, CS, IAS, IPS का कोई एग्ज़ाम है, आप कोई प्रॉपर्टी ले रहे हैं, किसी भी प्रकार का कोई कार्य है, आपके घर में शादी है, गृह प्रवेश है, तो सबसे पहले आपने अपने घर के मंदिर में देसी घी का दिया जलाना है। एक तांबे की प्लेट लेनी है, उस पर आपने लाल चंदन से स्वास्तिक बनाना है। स्वास्तिक बनाने के बाद दिया धूप बत्ती दिखानी है, थोड़े से अक्षत चढ़ाने हैं, फल और मिठाई अर्पित करेंगे, थोड़ा सा गंगा जल अर्पित करेंगे। उसके बाद जो भी आपका नया कार्य शुरू हो रहा है उसके लिए आप बोलेंगे कि मैं आज से ये नया कार्य शुरू कर रहा हूँ, जो भी है वो आप बताएंगे। मुझे पता है कि मेरा ये कार्य में मुझे सफलता ज़रूर मिलेगी और मैं इस कार्य में तरक्की करूँगा। और उसके बाद आप अपने कार्य को करें। उस प्लेट को यदि आप कोई नया व्यापार खोल रहे हैं तो अपने व्यापार स्थान के लॉकर में रख दीजिए और यदि आप जॉब कर रहे हैं तो आप अपने घर के लॉकर में रख दीजिए। ऐसा करने से आपको आपके जीवन में हमेशा तरक्की मिलेगी, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी, कोई समस्या आपके जीवन में नहीं आएगी। तो मित्रों, यही थी जानकारी कि एक तांबे का स्वास्तिक अगर आप मुख्य द्वार के ऊपर लगा देते हैं तो आप बड़ी से बड़ी समस्याओं से बच सकते हैं। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करिएगा, जिससे उनको भी पता चले कि तांबे के स्वास्तिक से वो बड़ी से बड़ी समस्याओं से बच सकते हैं। यदि आपका वीडियो से संबंधित कोई प्रश्न है तो वीडियो के ही कमेंट बॉक्स में लिखकर पूछ सकते हैं। जय माता दी, आपका दिन शुभ हो।